बीजेपी के कार्यकर्ता के घर के बाहर बुलडोजर पहुँचता है। जब ये पता चलता है कि ये तो बीजेपी के कार्यकर्ता है, तब बाबा का बुलडोजर वापस लौट जाता है। सुप्रीम कोर्ट और जजेस कुंभकर्ण की नींद सोए हुए हैं, उनको दिखाई नहीं दे रहा है कि इस देश में इतनी नफरत फैलाई जा रही है। बुलडोजर गरीब के घरों पे चलता है आपका आपका बुलडोजर अमीर के घरों पे नहीं चलता है। ये जो कहते हैं सिर्फ लोगों के अंदर एक भय पैदा किए हुए हैं। नहीं, बाबा बाबा से सवाल आप पूछेंगे तो आपको जेल भी दिया जाएगा, बाबा से अगर सवाल करेंगे तो घर पे बुलडोजर चला दिया जाएगा।
ब्राह्मण है क्या क्या
लेकिन हम बाबा से डरने वाले नहीं हैं। कह रहे हैं ब्राह्मण जीते भी खाता है, ब्राह्मण मरते भी खाता है। भारतीय जनता पार्टी का ब्राह्मण ही अंतिम संस्कार करेगा, क्योंकि इसको सत्ता में लाने वाले ब्राह्मण ही थे ये, लेकिन ब्राह्मणों के ऊपर सबसे ज्यादा जुल्म किया है। इस सरकार को सत्ता से बेदखल किया जाएगा और बीजेपी का अंतिम संस्कार ब्राह्मण ही करेगा। पिंडदान करके हम इसका अंतिम संस्कार कर देंगे आने वाले हैं 2024 के चुनाव में। न्यूज़ 18 के पत्रकार, क्या हाल हुआ है? जनता से भागना पड़ा है, क्योंकि इस देश में सबसे ज्यादा नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं। बीबी और बच्चों को लेके भागना पड़ा है।
पे क्या लग रहा है, क्या माहौल बनाने जाने की कोशिश की जा रही थी?
देखिए, जिस तरह से इस देश की राजनीति में इस जब से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई है, तब से इस देश में जो ज़मीनी मुद्दे हैं उसकी नहीं बात होती है, सिर्फ धार्मिक मुद्दों को भुनाया जा रहा है। आखिर आप बताइए, आज इससे पहले हम सामाजिक सौहार्द, नवरात्रि और रमजान लोग सब मनाते थे, क्या उस वक्त कोई भगवा झंडा या कोई नवमी के नाम पे कोई तांडव करता था? इस देश में आप बताइए, कन्या को पूछते हैं हम लोग, हम नवरात्र में हमारा चैत्र नवरात्र जब मनाया जाता है तो कन्याओं का पूजन होता है। आखिर उस वक्त उसी साधु संत बजरंग मुनि के द्वारा एक अभद्र भाषा, जो शब्द का हम प्रयोग नहीं कर सकते हैं, उसके द्वारा उद्घोषण किया जाता है और उत्तर प्रदेश की पुलिस मूक दर्शक बन के बैठी रहती है। क्या उत्तर प्रदेश की आवाम, मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूं कि आप कहते हैं सबका साथ सबका विकास, आखिर जब एक गरीब गरीब किसी मुस्लिम परिवार के उसके जब दुकानों को, ठेलों को तरबूज सहित पलट दिया जाता है और भगवा झंडे के द्वारा, तब आपका वो सबका साथ सबका विकास कहाँ होता है?
बुलडोजर चल रहा है।
देखिए, बुलडोजर, इस बुलडोजर पे तो नफरती लोग सवार हो चुके हैं। अब बुलडोजर पे जो बाबा कहते हैं, उत्तर प्रदेश में आप जाके देखिएगा, गाजियाबाद में गरीब के मकानों को गिराया गया। क्या बुलडोजर बाबा कहते थे कि जो अपराधी प्रवृत्ति के लोग होंगे, उन जो अवैध संपत्तियां होंगी उनकी संपत्तियों के बुलडोजर चलेगा, लेकिन इन्हीं के शासनकाल में गरीब लोगों के आशियाने को तोड़ा चल रहा है। अब उसी को बढ़ाया जा रहा है पूरे देश में कि बुलडोजर वाले मामा, बुलडोजर वाले भैया हेमंत बिस्वा, क्या इस देश में बुलडोजर से सरकार चलेगी? डराने और धमकाने से जनता की आवाज को, ये आवाज को दबाना चाहते हैं, ये तानाशाही को लाना चाहते हैं।
लेकिन जो गलत तरीके से बनाए उस पर गिराया जाए और उस तरीके से कार्रवाई की जाए तो उस पर क्या दिक्कत है? अवैध रूप अवैध रूप से बनाए भी तो है ना।
आप बताइए लखनऊ में देखिए, लखनऊ में ये देखिए अवैध रूप से बीजेपी के कार्यकर्ता के घर के बाहर बुलडोजर पहुंचता है। जब ये पता चलता है कि ये तो बीजेपी के कार्यकर्ता है, तब बाबा का बुलडोजर वापस लौट जाता है। क्या इस देश में, इस प्रदेश में केवल सिर्फ जाति और धर्म के नाम पे, पार्टीवाद के नाम पे क्या पर्सनल दुश्मनी निकाली जा रही इसमें? बाबा के द्वारा आपने 2017 में जब बाबा की सरकार आई थी उत्तर प्रदेश में, तब भी आपने देखा होगा कि एक पर्सनल दुश्मनी के लिए कि जातिगत नाम पे इस देश में सिर्फ हिंदू और मुसलमान करके भारतीय जनता पार्टी सत्ता में रहना चाहती है। आप बताइए, इस देश में तो सबसे ज्यादा हिंदू खतरे में है भाई। उत्तर प्रदेश में कमलेश तिवारी की हत्या कर दी गई, तब बीजेपी जो कहती है हिंदुत्ववादी पार्टी, आखिर उसके खिलाफ सीबीआई जांच नहीं हुई। तो इस देश में हिंदुओं के लिए सबसे बड़ी खतरनाक पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, और ये एक नफरत की पार्टी हो चुकी है। इस सरकार के शासन काल में जिस तरह से देश में धार्मिक युद्ध चल रहा है, धार्मिक संग्राम चल रहा है, इससे हमें लोगों को नदारत नहीं होना चाहिए। और जो जनता ये बैठी हुई है, जिस तरह से जर्मन बर्बाद हो चुका था, जिस तरह से श्रीलंका बर्बाद हो गया, उसी तरह से हिंदुस्तान को बर्बादी की तरफ ले जाया जा रहा है। और नरेंद्र मोदी जी और हमारी देश की सुप्रीम कोर्ट और जजेस कुंभकर्ण की नींद सोए हुए हैं, उनको दिखाई नहीं दे रहा है कि इस देश में इतनी नफरत फैलाई जा रही है। आखिर देश की जनता के लिए सुप्रीम कोर्ट और जजों का क्या होता है, लेकिन सब मूक दर्शक बने बैठे हुए हैं और भारतीय जनता पार्टी देश में तांडव करने का काम कर रही है।
तो आपका कहना है कि बुलडोजर नाजायज ही चल रहा है।
बिल्कुल नाजायज कर रहा है। देखिए, जिस बुलडोजर के नाम पे बाबा जी ने बुलडोजर क्या कहा था, हम वो क्या बोल रहे हैं, कैराना और मुजफ्फरनगर के अंदर जो गर्मी है वो हम मई जून में भी शिमला दिखा देंगे, मई जून में शिमला दिखा देंगे। तो आप बताइए, मई जून में शिमला किसको दिखाने का जरूरत था? जो अपराधी लोग हैं, क्योंकि आप कहते हैं कि हमारी जीरो टॉलरेंस की सरकार है, 2.0 की सरकार है, सबसे उत्तम सरकार है, योगी बाबा का बुलडोजर चलता है। अरे अब बताइए, बुलडोजर बुलडोजर गरीब के घरों पे चलता है आपका, आपका बुलडोजर अमीर के घरों पे नहीं चलता है। ये जो कहते हैं सिर्फ लोगों के अंदर एक भय पैदा किए हुए हैं, डरावनी चीजें लोगों के अंदर। इस देश में आज लोग आवाज क्यों नहीं, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, बना दिया गया है। लेकिन हम जैसे लोग इस देश के युवा हैं और आवाज़ उठाते हैं, लेकिन कुछ युवा भटक चुके हैं। मैं उन युवाओं से कहना चाहता हूं कि निकलो घरों मकानों से, जंग लड़ो बेईमानों से, क्योंकि ये बेईमान सत्ताधारी लोग ये जब तक सत्ता में बैठे हुए हैं तब
एक बार गलती हो सकती है सर, दो बार गलती हो सकती है, तीन बार भी सकती
मैं कहते देखिए, थोड़ा सा इस देश में नफरत को ज़्यादा फैलाया जा रहा है, क्योंकि आप बताइए, मैं भी ब्राह्मण हूँ, इंटेलेक्चुअल पीपल हूँ, योग्यता के अनुसार उत्तर प्रदेश में नौकरियाँ नहीं है, लेकिन हम आवाज़ उठा रहे हैं। बाकी और सर जो लोग हैं जनता, उनको गुमराह किया जा रहा है, डराया गया है कि बाबा से बाबा से अगर आप सवाल पूछेंगे तो आपको जेल भेज दिया जाएगा।
क्यों पूछेंगे?
बाबा से बाबा से नहीं, बाबा बाबा से सवाल आप पूछेंगे तो आपको जेल भी दिया जाएगा, बाबा से अगर सवाल करेंगे तो घर पे बुलडोजर चला दिया जाएगा।
आप तो खुद ही ब्राह्मण हैं, अब क्यों क्या ज़रूरत?
लेकिन हम बाबा से डरने वाले नहीं हैं, हम हमेशा सरकारों से सवाल पूछते आए हैं और अभी भी बाबा से सरकार सवाल पूछेंगे, क्योंकि बाबा ने, आप बता दीजिए, पाँच साल के कार्यकाल में उन्होंने क्या किया? चौबीस करोड़ की जनता में चार लाख नौकरी देने का काम किया। और बताइए, हाँ, अरे भाई मैं तो कह रहा हूँ कि नौ सरकारी नौकरी है कहाँ?
अरे अभी फिर से सरकारी नौकरी के लिए बोल
आप सरकारी नौकरी के उस पे पोर्टल पे जाके देख लीजिए, एक भी गवर्नमेंट नौकरियाँ बची हों। जब मोदी जी के द्वारा सभी का निजीकरण कर दिया गया, सरकारी संपत्तियों बेचने के लिए तैयारी है और डीजल पेट्रोल महँगा है, तो कौन सी नौकरियाँ मिलेंगी भाई?
हाँ महँगा महँगा रहता तो पब्लिक सड़क पे लगता नहीं
अरे आप कहते हैं ना, आप अंधभक्ति वाला काम मत करिए, आप भी कहिए कि शेर पाला हूं मैं, तो वही अंधभक्त लोग ही
मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि आप ही ब्राह्मण ने तो पूरी सरकार बनाई थी, आप ब्राह्मण होके भी, भी सरकार विरोध कर रहे हैं।
नहीं, वही कह रहे हैं, ब्राह्मण जीते भी खाता है, ब्राह्मण मरते भी खाता है। भारतीय जनता पार्टी का ब्राह्मण ही अंतिम संस्कार करेगा, क्योंकि इसको सत्ता में लाने वाले ब्राह्मण ही थे ये, लेकिन ब्राह्मणों के ऊपर सबसे ज्यादा जुल्म किया है। इस सरकार को सत्ता से बेदखल किया जाएगा और बीजेपी का अंतिम संस्कार ब्राह्मण ही करेगा। पिंडदान करके हम इसका अंतिम संस्कार कर देंगे आने वाले हैं 2024 के चुनाव में, क्योंकि इन्होंने सिर्फ धर्म के नाम पे मुद्दा बनाया। धार्मिक मुद्दों से देश नहीं चलेगा, नफरत से देश नहीं चलेगा, सौहार्द से चलेगा। ठीक है, आप जै-, जैसे लोग अगर माइक लेके आ रहे हैं तो इस सरकार के शासनकाल में, क्योंकि माइक आप लोगों के हाथ में आज स्ट्रीम मीडिया जो है वो इस देश की जनता को सिर्फ गुमराह करने का काम कर रही है। आपने देखा होगा कल नोएडा में न्यूज 18 के पत्रकार अमीश देवगन जी का क्या हाल हुआ है, जनता से भागना पड़ा है, क्योंकि इस देश में सबसे ज्यादा नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं। बीबी और बच्चों को लेके भागना पड़ा है, क्योंकि जिस तरह से इस देश में स्ट्रीम मीडिया नफरत फैला रही है, उनको बुर्का पहन के अब रोड पे निकलना पड़ता है। स्टूडियो से जब बाहर आती है ना, जिस बुर्का का विरोध करते हैं वही बुर्का पहन के उनको अब निकलना पड़ता है कि घर कैसे पहुंचेंगे, क्योंकि लोग इस देश में नफरत के नाम पे इन्होंने जहर बोया है और इनको जनता खोज रही है। ये जमीन पे ग्राउंड रिपोर्टिंग नहीं पहुंचना चाहते, इनको आज पत्रकारों को भी वाई प्लस सुरक्षा चाहिए इस देश में। आप बताइए, क्या लोकतंत्र में, इस लोकतंत्र में जो आवाज उठाएगा और जो आवाज के लिए माइक जाएगा उनको ऐसे शब्द, लेकिन क्योंकि इन्होंने नफरत फैलाया है, ये पेट मीडिया है, ये खरीदू मीडिया है, ये गोदी मीडिया है, इसलिए इसको डर लग रहा है, बुर्का पहन के घर पहुंचना पड़ता है। आपको भी देखिएगा, अगर सच्चाई नहीं दिखाएंगे देश की जनता को तो आपको भी बुर्का पहन के घर पहुंचना पड़ेगा और वहां स्टूडियो में बैठ के बुर्का और हिजाब का विरोध करवाएंगे।